Development हम लोग कहाँ पे किस में Limb Development पढ़ रहे हैं, वर्टिब्रेट्स में, हम्म, या फिर हम लोग टेट्रापोड। टेट्रापोड क्या होते हैं, जिन उन एनिमल्स के पास जिनके पास क्या होते हैं, फोर लिम्ब और हाइंड लिम्ब होते हैं, तो उनको हम लोग टेट्रापोड्स कहते हैं। हम्म, तो सबसे पहले हम लोग को थोड़ी बेसिक इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए Limb Development के बारे में। तो टेट्रापोड लिम्स में, टेट्रापोड्स में क्या होते हैं, फोर लिम्स होते हैं, ठीक है, फोर लिम्स होते हैं वर्टिब्रेट्स के केस में, जैसे कि एम्फीबिया, रेप्टाइल्स, बर्ड, हाँ, मैमल्स, इंक्लूडिंग ह्यूमन, है ना। तो इन सब में क्या होते हैं कि फोर लिम्स होते हैं, टू फोर लिम्स होते हैं और टू हाइंड लिम्स होते हैं, तो इसलिए इनको टेट्रापोड बोला जाता है। द बोन्स ऑफ लिम्ब, जो कि बोन, लिम्स की जो भी बनने वाली हैं वो विंग्स बना सकती हैं, फुट बना सकती हैं, हैंड्स बना सकती हैं, फ्लिपर्स बना सकती हैं। तो जो टेट्रापोड होते हैं जिनके फोर लिम्ब या हाइंड लिम्ब होते हैं वो क्या-क्या स्ट्रक्चर बना सकते हैं। अगर बर्ड हैं तो विंग्स बनाएंगे उनके फोर लिम्ब, अगर, अ, अ, मीन्स की फुट के केस में, जैसे ह्यूमन के केस में फुट हाइंड लिम्ब बना रहे हैं, हैंड हम लोगों के केस में है ना हाइंड हैंड बन रहे हैं, फ्लिपर्स बनते हैं, एक स्ट्रक्चर फ्लिपर्स होता है। तो इस तरीके से क्या देख रहे हैं हम लोग कि ये जो टेट्रापोड के लिम्स हैं वो कहाँ कहाँ पे अपना इन्वॉल्वमेंट शो करें, उनका क्या वर्क है। हम्म। अब अगर लिम्ब, तो जैसा हमने बताया कि फोर लिम्ब और हाइंड लिम्ब होते हैं। फोर लिम्ब में विंग्स और हैंड्स ये आ जाते हैं। विंग्स किसके केस में, जैसे कि बर्ड्स के केस में विंग्स फोर लिम्ब बनाएंगे, हम्म, या फिर बैट आपने सुना होगा, बैट है ना, या फिर अगर और ह्यूमन के केस में हैंड बन जाएंगे। हाइंड लिम्ब की बात करें तो लेग्स का फॉर्मेशन होता है। हम्म। अब इसके बाद तो अगर किसी भी हम लोग मीन्स की जो लिम्ब का फॉर्मेशन होता है वो बेसिकली मॉर्फोजेनेटिक रूल को फॉलो करता है। अब मॉर्फोजेन तो आप लोग जानते हैं, तो किसी भी लिम्ब के फॉर्मेशन में मीन्स की वर्टिब्रेट्स के कहीं भी कोई भी लिम्ब फॉर्मेशन हो रहा इन वर्टिब्रेट्स में, जैसे कि रेप्टाइल्स है, एम्फीबिया है, बर्ड्स है, मैमल्स है, तो इनमें सब में कोई भी टेट्रापोड हो, लेकिन सब के सब मॉर्फोजेनेटिक रूल को फॉलो करते हैं, सभी में सेम टाइप का मीन्स डेवलपमेंट होता है लिम्ब का, मॉर्फोजेनेटिक रूल सेम फॉलो करते हैं। इसीलिए टेट्रापोड मीन्स कि ऐसा नहीं बोला गया ना ह्यूमन का आ, अलग डेवलपमेंट हो रहा है या फिर बर्ड्स का अलग हो रहा है, इसलिए tetrapod Limb Development के नाम से ही टॉपिक को रखा गया है। इसलिए क्योंकि ज़्यादातर जितने भी ये वर्टिब्रेट्स होते हैं उनमें लिम्ब की डेवलपमेंट में जो मॉर्फोजेनेटिक रूल होता है वो सेम फॉलो होता है। पोजिशनल इंफॉर्मेशन होती है लिम्ब कंस्ट्रक्शन के लिए। क्या होता है, पोजिशनल इंफॉर्मेशन होती है लिम्ब।
मीन्स कंस्ट्रक्शन के लिए। तो जैसे कि अभी आपको आगे बताएंगे कि पर्टिकुलर जैसे हमारी बॉडी में लिम्ब एक पर्टिकुलर पोजीशन पे है और वो पोजीशन हर किसी की बॉडी में एक ही जगह पे लिम्ब का डेवलपमेंट हो रहा है, चाहे वो हैंड हो या फुट हो। तो ये क्या होता है कि ये एक तरीके से सेम मॉर्फोजेनेटिक रूल सभी मीन्स वर्टिब्रेट्स फॉलो करते हैं। हम्म, अब कि limb development से पहले हम लोग को समझना होगा इसके स्ट्रक्चर के बारे में। हम्म, तो लिम्ब का स्ट्रक्चर हमें पता होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं स्ट्रक्चर बना हुआ है लिम्ब का। हम्म, जो जो पोर्शन हमारी बॉडी से अटैच होता है, जो क्लोज टू बॉडी होता है, उसको बोलते हैं प्रॉक्सिमल, ठीक है। जैसे कि शोल्डर वाला पार्ट जो हमारी बॉडी से अटैच है तो उसको प्रॉक्सिमल बोलते हैं। फिर जो हमारे डिजिट वाला पोर्शन है जहाँ पे एकदम एंड लास्ट में पहुंचता है तो उस एंड को बोलते हैं डिस्टल। हम्म, तो प्रॉक्सिमल और डिस्टल आप समझ गए। हम्म, इसके बाद फिर क्या होता है कि जो हमारा थंब होता है, जो हमारा थंब होता है उसको बोला जाता है एंटीरियर, ठीक है। और जो हमारी लिटिल फिंगर होती है, जिसको हम लोग डेवलपमेंटल की लैंग्वेज में इसको पिंकी बोलते हैं, उसको पोस्टीरियर बोला जाता है। तो thumb thumb to little finger को क्या बोला जाता है, एंटीरियर पोस्टीरियर। शोल्डर टू जो हमारा जो हैंड दिखता है तो वहाँ के पोर्शन को क्या बोला जाता है, प्रॉक्सिमल डिस्टल। हम्म, अब अगर हम लोग फोर लिम्ब की बात करें, फोर लिम्ब क्या क्या बना सकते हैं, हैंड्स बना सकते हैं ह्यूमन के केस में, विंग्स बना सकते हैं बर्ड के केस में, या फिर बैट के केस में। हम्म, तो इसमें क्या होता है कि सबसे पहले जो शोल्डर के जस्ट शोल्डर के यहाँ पे एक स्कैपुला बोन होती है, वो यहाँ पे नहीं मेंशन की गई है, जो शोल्डर बोन होती है, इसके नीचे एक बोन होती है जिसको कहा जाता है ह्यूमरस, फोर लिम्ब के केस में, ठीक है, फोर लिम्ब के केस में इसको कहा जाता है ह्यूमरस। और इसको ह्यूमरस, इसके बाद फिर नेक्स्ट जो बोन होती है, जो ये तो हमारी शोल्डर के जो नीचे वाली बोन हो गई वो हो गई, जो बॉडी से हमारे अटैच रहती है। इसके बाद फिर नेक्स्ट जो बोन हमें दिखती है, जो हमारा मीन्स की डिस्टल एंड पे जब हैंड शिफ्ट हो रहा है तो वहाँ पे एक होती है अल्ना और दूसरी होती है रेडियस। तो ये हो गई हमारी रेडियस, ये वाली जो ये हो गई रेडियस और ये हमारी हो गई अल्ना। हम्म, इसके बाद फिर जो हमारी रिस्ट होती है, रिस्ट के पास कुछ बोन्स होती हैं, हम्म, उन रिस्ट बोन्स को हम लोग बोलते हैं मेटाटार्सल। क्या बोलते हैं, मेटाटार्सल। और इसके बाद जो हमारे डिजिट्स बनते हैं तो वो डिजिट्स के फॉर्म में रहते हैं। हम्म, तो अब इनको डेवलपमेंटल के लैंग्वेज में जो ह्यूमरस में पार्टिसिपेशन ले रही है उसको स्टाइलोपोड कहा जाता है। अब आपको ये याद करना है कि ह्यूमरस वाला जो सबसे पहले जो बॉडी से अटैच प्रॉक्सिमल पोर्शन पे जो बोन है उसको फोर लिम्ब के केस में जो ह्यूमरस बनाती है उस एरिया को कहा जाता है स्टाइलोपोड।
जो रेडियस अल्ना बनाती है उसको कहा जाता है जुगापोड, और जो इसके बाद ये डिजिट्स और ये मेटाटार्सल बनाती है उसको बोला जाता है ऑटोपोड। हम्म, अब ये आपको याद रखना कि थ्री पार्ट्स होते हैं हमारे हैंड में, स्टाइलोपोड, जुगोपोड, ऑटोपोड्स। सेम यही पार्ट फोर, अ, हाइंड लिम्ब में भी होते हैं। तो हाइंड लिम्ब में कौन से बोन पार्टिसिपेट करते हैं, तो हाइंड लिम्ब, लिम्ब क्या बनाते हैं, लेग बनाते हैं। अब अगर हम लोग, अ, जैसे हमारी जो थाई वाली बोन होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फीमर बोलते हैं। उसके बाद क्या होता है, टिबिया फिबुला होता है। इसके बाद मेटाटार्सल और टोए होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो ह्यूमरस जो, अ, फोर लिम्ब में स्टाइलोपोड बना रही थी, अगर हाइंड लिम्ब की बात करें तो फीमर बनाएगी, हम्म, स्टाइलोपोड का फॉर्मेशन करेगी। जुगापोड का फॉर्मेशन टिबिया फिबुला करेगा जो कि फोर लिम्ब में रेडियस अल्ना कर रहा था, और जो ऑटोपोड का फॉर्मेशन है वो मेटाटार्सल टॉय जो है वो कर रहा है, ठीक है। तो टॉय, तो इस तरीके से क्या होगा, ये पूरा हमारे हैंड में ये थ्री टाइप के एक तरीके से लोकेशन होते हैं। स्टाइलोपोड कहा जाता है जहाँ पे ह्यूमरस फोर लिम्ब के केस में, हाइंड लिम्ब के केस में फीमर होता है। जुगापोड में फोर लिम्ब के केस में रेडियस अल्ना और हाइंड लिम्ब के केस में टिबिया फिबुला होता है। और ऑटोपोड में मेटा, सॉरी मेटाकार्पल होगा यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे मेटाकार्पल होगा, मेटाकार्पल और ये मेटाटार्सल, ठीक। तो मेटाकार्पल क्या बनाता है, रिस्ट वाली बोन, और ये जो मेटाटार्सल क्या बनाता है, एंकल, जो हमारा एंकल होता है फुट का, वो, अ, पोर्शन बनाता है, ठीक। तो इस तरीके से ये फॉर्मेशन हो गया। फोर लिम्ब की बात करें और फोर लिम्ब में अगर हम बर्ड के केस में क्या देख रहे हैं, बर्ड के केस में क्या देख रहे हैं कि सेम बोन पाए जा रहे हैं। ह्यूमन के केस में भी क्या देख रहे हैं, सेम बोन पाए जा रहे हैं। तो मीन्स कि क्या है, स्ट्रक्चर तो सेम है, सबके स्ट्रक्चर क्या दिख रहे हैं, सेम है, हम्म, लेकिन फोर लिम्ब जो बर्ड्स का होता है वो आ, क्या उसका फंक्शन क्या है और ह्यूमन के जो फोर लिम्ब है उनका क्या फंक्शन है। बर्ड के विंग्स बनाते हैं फोर लिम्ब, बर्ड्स के विंग्स, यहाँ पे विंग्स हमने दिखाया ना, विंग्स बनाते हैं, तो विंग्स का काम क्या होता है, फ्लाई करना। ह्यूमन के हैंड का काम क्या होता है, अदर वर्क होता है। तो एक तरीके से ये कैसे ऑर्गन हो गए, होमोलॉगस, ठीक है, क्योंकि क्या हो रहा है, मीन्स कि स्ट्रक्चर सेम है लेकिन फंक्शन क्या है, डिफरेंट है, तो इसलिए इनको कहा गया होमोलॉगस। हम्म, तो ये आपको स्ट्रक्चर पहले समझ लेना है। जब आप स्ट्रक्चर समझेंगे तो आपको, और हाँ इससे क्वेश्चन भी आया है, इस स्लाइड से क्वेश्चन आया है, तो इसलिए इसको भी हल्के में मत लीजिए कि कोई चीज़ अगर बेसिक भी हम पढ़ रहे हैं तो वो आ, सिर्फ बेसिक समझने के लिए बेसिक से भी क्वेश्चन आ जाता है। तो आपको समझ लेना है कि कहाँ पे स्टाइलोपोड हो रहा है, किस एरिया को कहते हैं, किस एरिया को जुगापोड कहते हैं, किस एरिया को ऑटोपोड कहते हैं। अब इसके बाद अगर हम लोग इसके डायमेंशन की बात करें कि क्या-क्या चीज़ें, तो जैसे अभी तक हम लोग एंटीरियर, पोस्टीरियर, डोर्सल, वेंट्रल पढ़ते आए हैं जब किसी भी ऑर्गेनिज्म का डेवलपमेंट या बॉडी ऑर्गन डेवलपमेंट पढ़ते थे। अभी यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है कि एक सबसे पहले एक प्रॉक्सिमल डिस्टल एंड है। प्रॉक्सिमल डिस्टल में जैसा कि हमने बताया कि जो क्लोज टू बॉडी होगा उसको प्रॉक्सिमल बोलेंगे, जो फार होगा बॉडी से उसको डिस्टल बोलेंगे, ठीक है। इसके बाद दूसरा क्या, एंटीरियर पोस्टीरियर। तो जो थंब हमारा है उसको हम लोग एंटीरियर बोलते हैं, जो पिंकी या जिसको हम लोग लिटिल फिंगर कहते हैं उसको हम लोग पोस्टीरियर कहते हैं। इसके साथ साथ हमारा जो हैंड होता है उसमें देखिए एक डोर्सल साइड होती है और एक वेंट्रल साइड। वेंट्रल साइड जो पाम हमारा होता है, पाम को हम लोग क्या कहते हैं, वेंट्रल साइड कहते हैं। और पाम के जस्ट अपोजिट जो साइड होता है उसको डोर्सल साइड या नकल, जो उसका इसको वैसे लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, नकल, ठीक है। तो इस तरीके से ये थ्री डायमेंशन स्ट्रक्चर मतलब हमारे हैंड्स में होता है, proximal distal, anterior posterior, dorsal ventral. अब इसके बाद जब किसी भी हैंड का फॉर्मेशन होता है तो वहाँ पे जैसा हमने बताया कि थ्री डायमेंशन स्ट्रक्चर आप देख पा रहे हैं, तो थ्री डायमेंशन में जो प्रॉक्सिमल डिस्टल होता है, प्रॉक्सिमल डिस्टल में क्या होता है, शोल्डर टू फिंगर, है ना, शोल्डर टू फिंगर को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रॉक्सिमल डिस्टल। और अभी आप सिर्फ ये समझ लीजिए कि ये हमने एट मतलब आप समझिए कि तुरंत आपको ये समझ में आया कि किन किन चीज़ों से रेगुलेशन हो रहा है, लेकिन अभी ये सब रेगुलेशन हमें समझना है। तो जब shoulder to finger proximal to distal बनता है तो इसमें दो चीज़ों का बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट होता है, एक होता है एफजीएफ और दूसरा होता है एईआर। एफजीएफ का मतलब कि ये एक मॉर्फोजन है, फाइब्रोब्लास्ट ग्रोथ फैक्टर है, है ना। तो आप समझ रहे हैं कि ग्रोथ फैक्टर है तो ग्रोथ ही कराएगा। जो हमारा हैंड ये लंबा लंबा दिखता है तो ये किसकी वजह से दिखता है, तो प्रॉक्सिमल डिस्टल ग्रोथ होती है, तो एफजीएफ फैक्टर एक रिस्पॉन्सिबल होता है। अब एफजीएफ फैक्टर में भी एफजीएफ टेन होता है, एफजीएफ एट, ये हम लोग अभी आगे डिस्कस करेंगे। दूसरा क्या होता है, एक एईआर। एईआर क्या होता है, apical ectodermal ridge या apical एपिडर्मल रिज, है ना। तो ये रिज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक वैसे ही रोल है जैसे कि आप रीजनरेशन में एई सी पढ़ रहे थे, है ना, apical ectodermal कैप पढ़ रहे थे, और जब तक ये नहीं होता था तब तक कि रीजनरेशन पॉसिबल नहीं है। ठीक वैसे ही एईआर भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। और तो इसलिए प्रॉक्सिमल टू डिस्टल या शोल्डर टू फिंगर बनने में ये दो कंपोनेंट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। कैसे होता है हम लोग अभी आगे डिस्कस करेंगे। Bone endochondral ossification, most of the cartilage are the replaced by bone. और जो भी हमारे हैंड्स होते हैं, जितने जो बोन होते हैं वो कार्टिलेज से ही बने होते हैं, कार्टिलेज को ही रिप्लेस करके बोन का फॉर्मेशन होता है। दूसरा जो हमारा डायमेंशन है वो है anterior posterior, thumb to little finger. तो इसमें इन्वॉल्वमेंट होता है सोनिक हेजॉग का, हमने ऑलरेडी आपको सोनिक हेजॉग के बारे में बता के रखा है, जो पाथवे बताया था। इसके बाद डोर्सल वेंट्रल, डोर्सल वेंट्रल में क्या है कि नकल और पाम का फॉर्मेशन जहां पे मेन इन्वॉल्व होता है W N T seven A pathway. तो ये मेन मेन पाथवेज हैं जिनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इन थ्री डायमेंशन स्ट्रक्चर के फॉर्मेशन में।
अब हम लोग देखते हैं कि कैसे लिम्ब का, लिम्ब बनने से पहले, लिम्ब के डेवलपमेंट होने से पहले एक limb field जनरेट होता है। हम्म, limb field कैसे जनरेट होता है? जैसे कि कुछ सोमाइट सेल्स होती हैं। सोमाइट सेल्स क्या होती हैं? लिम्ब मसल प्रिकर्सर, मतलब कि ये सोमाइट सेल्स ये एम्ब्रियो के पार्ट्स हैं, ठीक है, क्योंकि लिम्ब का डेवलपमेंट तो एम्ब्रियोनिक स्टेज में हो रहा है, तो सोमाइट सेल्स भी एम्ब्रियो में पाई जाती हैं। लेटरल प्लेट मीजोडर्म भी एम्ब्रियो में पाया जाता है। लेटरल प्लेट मीजोडर्म एम्ब्रियो की पूरी पेरिफेरी पे मतलब ये सेल्स पाई जाती हैं, ये स्ट्रक्चर पाया जाता है जो कि इन्वॉल्व होता है, क्योंकि बेसिकली हमारा जो लिम्ब है वो कहाँ डेवलप हो रहा है, वेंट्रोलेटरल है ना, वेंट्रोलेटरल पोजीशन में डेवलप हो रहा है, तो इसलिए पूरी एम्ब्रियो की पेरिफेरी पे लेटरल प्लेट मीजोडर्म पाए जाते हैं और कुछ सोमाइट सेल्स पाए जाते हैं। ये एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के टाइम के सेल हैं, ठीक है। अब इसके बाद जो सोमाइट सेल्स होते हैं वो स्क्लेरोटोम्स है ना, डर्मेटोटोम्स, ये नाम से ही समझ रहे हैं कि जैसे डर्मिस का फॉर्मेशन करेंगे, मायोटोम्स। अब मायोटोम्स क्या बनाने वाले? मायोटोम्स आगे चल के मसल्स बनाने वाले हैं। इसका मतलब मायोटोम्स क्या है? मायोटोम्स हैं मसल्स प्रिकर्सर सेल्स, है ना। तो क्या हो जाएंगे ये मसल्स, मायोटोम्स क्या होते हैं? जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि सोमाइट से क्या बन रहा है, लिम्ब मसल प्रिकर्सर। तो लिम्ब मसल प्रिकर्सर कौन है? मीन्स कि सोमाइट के कुछ सेल्स मायोटोम जो है वो लिम्ब मसल प्रिकर्सर हैं, आगे चल के ये लिम्ब बनाए, मीन्स मसल्स बनाएंगे। क्योंकि हमारे हैंड में क्या दो चीजें हैं, एक मसल्स हैं, दूसरे क्या हैं, स्केलेटन मसल्स है, मतलब स्केलेटन वाला स्ट्रक्चर है। तो स्केलेटन वाले स्ट्रक्चर को कंट्रीब्यूट कौन करता है? लेटरल प्लेट मीजोडर्म। तो ये एलपीएम जिसको हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं, lateral plate mesoderm, a type of mesoderm found in periphery of embryo, जो कि होता है लिम्ब स्केलेटन प्रिकर्सर। तो दो तरह के हमको प्रिकर्सर सेल्स दिखे, एक प्रिकर्सर सेल्स जो सोमाइट से आते हैं उनको बोलते हैं मायोटोम, या उसको कहा जाता है लिम्ब मसल प्रिकर्सर, और दूसरा जो होता है लेटरल प्लेट मीजोडर्म, जिनको हम लोग क्या कहते हैं, लिम्ब स्केलेटन प्रिकर्सर। और ये दोनों एक पर्टिकुलर फील्ड में आते हैं, जहां पे ये दोनों टिश्यू इकट्ठा होते हैं वहां पे एक बल्जिंग लाइक स्ट्रक्चर बनता है, हम्म, और वहीं पे एक AER का स्ट्रक्चर फॉर्मेशन होता है और वहीं पे लिम्ब का डेवलपमेंट होता है। क्योंकि जब ये टिश्यू, जैसे हमने बताया कि पूरी पेरिफेरी में पाए जाते हैं एम्ब्रियो के, लेकिन फिर भी अगर आप फोर लिम्ब की बात करें, हाइंड लिम्ब की, एक पर्टिकुलर लोकेशन पे इनका डेवलपमेंट हो रहा है, तो जहां पे डेवलपमेंट होता है वहां पे ये दोनों टाइप के प्रिकर्सर सेल्स मूव करके एक limb bud का फॉर्मेशन करते हैं, और उस limb bud के फॉर्मेशन से क्या होता है, लिम्ब का डेवलपमेंट होता है, ठीक। तो अब इसके बाद आगे हम लोग ये देखते हैं कि जैसे कि जो limb field का मीन्स कि जहाँ पे लिम्ब का डेवलपमेंट हो रहा है, और limb field क्या है कि उस फील्ड, उस एरिया की सभी सेल्स में कैपेबिलिटी होती है, जो limb field होता है। limb bud तो हमने बताया जहाँ पे लेटरल प्लेट, मीजोडर्म और मायोटोम मिलके इकट्ठा होते हैं, एक बल्ज लाइक स्ट्रक्चर बनता है, तो limb bud बन जाता है। एक limb field होता है, limb field का मतलब कि एक पर्टिकुलर एरिया है सेल्स का जहां पे, जहां की सभी सेल्स के पास कैपेबिलिटी है लिम्ब बनाने का, उसको limb field कहा जाता है। अब limb field एक, क्योंकि हमारे पूरे वेंट्रोलेटरल साइड में सिर्फ एक ही जगह ऐसी है जहां पे limb field जनरेट हो रहा है, तो उसको देखने के लिए कुछ एक्सपेरिमेंट किए गए कि भाई ये क्यों स्पेसिफिक है ये जगह पे। तो जनरेट अ डिस्टिंक्ट पोजीशन, मतलब लिम्ब एक पर्टिकुलर डिस्क्रीट पोजीशन पे जनरेट होता है, not anywhere along the body axis, कहीं भी पूरी बॉडी में तो या कहीं भी लिम्ब नहीं जनरेट हो जाता है, एक पर्टिकुलर पोजीशन पे होता है। तो और जो भी वर्टिब्रेट्स में लिम्ब की डेवलपमेंट होती है वो मीजोडर्मल होती है, मीजोडर्मल मीन्स मीजोडर्म से मिलके बना होता है। अब इसके बाद तो ये इसको कैसे देखा गया, इस टिश्यू को आइडेंटिफाई कैसे किया गया कि भाई यही टिश्यू पार्टिसिपेट कर रहा है limb field में, मीन्स की लिम्ब के फॉर्मेशन में। तो पहला क्या किया गया, पहला ये किया गया कि यहाँ पे limb does not develop in absence of certain group of cells, कि जिस लिम्ब, जो limb field था वहां से कुछ सर्टेन सेल्स को हटा दिया गया, ग्रुप ऑफ सेल्स को हटाया गया, तो क्या देखा गया कि लिम्ब का डेवलपमेंट नहीं हो रहा था। हम्म, फिर क्या देखा गया, formation of limb at new location by transplanting group of cells to new place. अब सपोज कि ये हमारा बॉडी पार्ट है, यहाँ पे जो यहाँ की कुछ सेल्स को हटा के एक नए पोजीशन पे रख दिया गया, जहाँ पे लिम्ब बनने वाला था वहां की सेल्स को हटा के यहाँ पे रख दिया गया, तो यहाँ पे लिम्ब का फॉर्मेशन होने लगा। मीन्स कि जो एक limb field था वहां पे जो सेल्स थी उनके पास एक पर्टिकुलर क्या था, कैपेबिलिटी थी, उनके पास एक मॉर्फोजेनेटिक ग्रेडियंट था जिसकी वजह से वो लिम्ब का डेवलपमेंट कर पा रही थी। अब उन सेल्स को उठा के हम लेटरल साइड में कहीं भी रखेंगे तो वो बना पाएंगी लिम्ब को। तो दूसरे एक्सपेरिमेंट से ये पता चला कि कुछ पर्टिकुलर सेल्स ही लिम्ब का डेवलपमेंट करती हैं। या फिर क्या करा जाए कि कुछ ग्रुप ऑफ सेल्स जो कि लिम्ब बनाने वाली हैं उनको हम डाई से या रेडियो एक्टिव कंपाउंड से, इनसे हमने क्या करा, उनको टैग कर दिया। टैग करने के बाद ऑब्जर्व किया तो उनके डिसेंडेंट क्या थे कि बना रहे थे, मतलब कि पार्ट ले रहे थे limb development में। तो भाई जैसे रेडियो एक्टिव कंपाउंड से हमने उसको लेबल कर दिया, डाई से कर दिया, तो जो जिन सेल्स को हमने डाई किया या रेडियो लेबल किया और वही सेल्स आगे लिम्ब बनाने में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो हमें पता चल जाएगा ना कि यही पर्टिकुलर सेल्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं, क्योंकि हम उनको रेडियो एक्टिविटी ऑटो रेडियोग्राफी करके हम लोग देख पाएंगे कि कौन से सेल्स पार्टिसिपेट, डिसेंडेंट कौन है, मीन्स कि उनकी ओरिजिन कहाँ से हो रही है, तो वो हम पता कर पाएंगे डाई या रेडियो एक्टिव कंपाउंड से। तो इस तरीके से ये बताया गया कि कुछ स्पेसिफिक limb field होती है जहां पे जहाँ से ही लिम्ब डेवलप हो सकता है, हर जगह बॉडी के बॉडी एक्सेस से नहीं limb development हो सकता है। ये तीन एक्सपेरिमेंट से ये पता लगाया गया। हम्म?